वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे दिव्य अर्जुन क्वाथ के बारे में, जो कि पतंजलि कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इस तरह की पैकेजिंग में आता है सौ ग्राम में। यहाँ देखिए लिखा गया है समस्त हृदय रोगों में लाभकारी। तो देखेंगे हृदय के कौन-कौन से रोगों में जो है लाभकारी होता है अर्जुन क्वाथ। कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। सिंपल है, हम आप, हम जो है अर्जुन क्वाथ को कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं हृदय के सभी प्रकार के रोगों के लिए, मतलब हार्ट की कोई भी बीमारी हो वहाँ पे दिया जा सकता है। एलडीएल जिसको आप बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं, अगर ये बढ़ गया तो उसको जो है नॉर्मल तक लाता है तथा गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। ये काम इसका होता है। हार्ट की मसल को मजबूत भी बनाता है। ब्लॉकेज जो आपकी कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज हुआ है उसको भी कम करने में मदद करता है। काम करते समय बेसिकली किसी को जो है दर्द होता है, समझ रहे हैं, किसी की शुरुआती स्टेज में रहता है ब्लॉकेज वगैरह तो काम करता है तो हल्का फुल्का दर्द का एहसास होता है हार्ट में, मतलब सीने में, बाएं साइड में, तो वहाँ पे इसको चलाएंगे तो रिस्पांस काफ़ी अच्छा दिखाता है। या जो है हाई बीपी को भी कंट्रोल करता है। ठीक है, अर्जुन क्वाथ के काफ़ी ज़्यादा फायदे हैं। बात कर लेंगे आखिरकार कहाँ नहीं देना चाहिए। किसी को पास्ट में अर्जुन क्वाथ से एलर्जी हुई हो तो नहीं देंगे। बच्चों की पहुंच से दूर रखेंगे। प्रेगनेंसी, लैक्टेशन और बहुत छोटे बच्चों में आप इसका यूज नहीं करेंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं आखिरकार कितनी मात्रा में देना होता है। पाँच से दस ग्राम जो अर्जुन क्वाथ है उसको तीन सौ एम एल पानी में पकाएंगे, ठीक है, उबालेंगे। उसके बाद सौ एम एल जब पानी बचेगा तो सुबह शाम खाली पेट सेवन करवा सकते हैं। इसको आप अपने नज़दीकी पतंजलि स्टोर से ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन खरीद सकते हैं। ऑनलाइन खरीदने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर क्या है परचेस कर सकते हैं। I hope Arjun क्वाथ के बारे में कंप्लीट जानकारी मिली होगी। फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं। चैनल पे पहली बार विजिट किए हों तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो दोस्तों, आज की इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही था।